सुशान सिंग राजपूत की हत्या के बाद कई चीज़े बाहर निकल के आई हैं कुछ मैंने इंटर्विउस पढ़े हैं कुछ डिरेक्टली भी बात की है तो उनके पीता जी का कहना है कि वो फिल्म इंडस्ट्री में हो रही ही टेंशन के करके बहुत जादा परेशान थे तो अब मैं आपको बताऊंगी कि मुवी माफिय ने नाख की सिर्फ उनको बैंड किया था सिस्टेमाटिक डिस्मेंटिलिंग कैसे कत्रा कत्रा करके उनका दिमाग तोड़ा गया है उनको मारा गया है तो ब्लाइन आइटम आप इसलिए लिखते हैं क्योंकि आप जब मिला हुआ है साइकॉटिक है इस तरह से जो की मनाली से डिस्क्रिप्शन पूरी दी जाएगी मगर नाम नहीं लिखा जाएगा 23 ऑगस 2017 को बॉलिवूड लाइफ सुशान के बारे में लिखता है कि वह जब भी सेक्स करता है तो सिर्फ अपने ही गाने सुनता है वह सबसे ब सुशान्त ने अपनी को एक्टर का रेप किया और वो मीडू के चलते अब जेल जा सकता है और ऐसी ना जाने कितने अंगिनत जूट और यह जो बुद्धी जीवी जर्नलिस्ट है यह जो चील का हुए गिद है जो मूवी माफिया के पाले हुए है यह इसको मेंटल इमोशन साइकोलोजिकल लिंचिंग को जनलिजम कहते हैं मेरे बारे में आस तक जो भी कहा गया मैंने कुछ निकाले कि जब एक सौतंतरता सेनानी के खिलाफ गंदगी लिखी गई मैंने इस जर्नलिस्ट को अपको पता है उसी राचार सीनियर जर्नलिस्ट ने मेरे खिलाफ एक गिल पिश्की मगर एक महीने बाद हो गाइब हो गए मेरी फिल्म रिलीज होई गाइब हो गए तो मेरा कहने का मतलब यह है कि अगर यह समाज जिस अन्याय की बुनियात पर खड़ा है और कभी आवास ने आप यह पढ़ते हैं चटकारे लेते हैं कभी आपने सोचा है कि कभी न